Hello everyone, myself is Muhammad Umar. Today I am going to explain the chapter number 7 International Routes of Science subject class 5th. The name of chapter is International Routes. तो इंसान ने हमेशा लंबी दूरियों पर यात्रा करने का एंजॉय लिया है, एंजॉय लेता रहा है, मज़ा लेता रहा है। वह हमेशा पृथ्वी की हर चीज़ को जानने के बारे में उत्सुक रहा है। नेक्सियस मीन्स होता है जानने की इच्छा रखना, उत्सुक रहना। इसलिए उसने पूरी दुनिया की, पूरी पृथ्वी की यात्रा की है, चाहे वो प्लेन हो, माउंटेन्स हो। माउंटेन्स का मतलब पर्वत होता है, प्लेन्स का मतलब समतल एरिया होता है। कोल्ड जोन्स हो, ठंडे जोन्स हो, या फिर हॉट जोन्स हो। सी, सी का मतलब समुंदर होता है, और एयर, हवा में भी यात्रा की है उसने। जैसे जैसे सिविलाइजेशन यानी सभ्यता का विकास हुआ है, उसने अपने लिए, अपने आप को ले जाने, अपने सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए साधनों को तैयार किया उसने, यानी कि इंसान ने। ये एक लंबी स्टोरी है कि किस तरह से उसने अपने सामान को, लोड्स का मतलब वजन, सामान ले जाने के लिए जानवरों का प्रयोग किया, पहिए का आविष्कार किया, बैलगाड़ियाँ बनाई, कार बनाई, ट्रक्स बनाए, ट्रेन बनाई, शिप्स यानी कि जहाज़ और हवाई जहाज़ बनाए। अब इंसान जो है वो लैंड यानी कि ज़मीन वाला और वाटर पानी और एयर, इन पर यात्रा कर रहा है, करता है अपने सामान को ले जाने के लिए। आधुनिक ट्रांसपोर्ट के साधन ने समय और दूरी दोनों पर ही विजय प्राप्त की है और लोगों को, संसार के लोगों को, दुनिया के लोगों को एक दूसरे के पास खड़ा कर दिया है। पास यानी कि दूरी समेट के रख दी है। बहुत ही कम समय में ही हम एक लंबी डिस्टेंस की यात्रा कर सकते हैं। कह सकते हैं कि एक इन दुनिया के समस्त इंसान एक दूसरे के पास हो गए हैं। अर्ली मैन, अर्ली मैन का मतलब, मतलब होता है यहाँ आदि मानव से, जो बहुत प्राचीन पुराने ज़माने में था, उसको अर्ली मैन कहते थे। तो वो क्या करते थे कि लंबी लंबी दूरियाँ ही वो पैद, पैदल चलकर पूरी किया करते थे, तय किया करते थे और अपने सामान को अपने कंधों पर ले जाया करते थे। ठीक है, इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्टोरी है। देखो इस तरह से जो है पहले इंसान इस तरह से ले जाता था अपने सामान को, फिर ये हुआ बैलगाड़ी बनाई उसने, ट्रक बस बनाए, ट्रेन बनाई, हवाई जहाज़ बनाए, शिप्स बनाए, ठीक है, और बहुत फिर फास्टेस्ट ट्रेन, बहुत तेज़ चलने वाली ट्रेन बनाई। ये चित्र के माध्यम से, ये हम जो है सीन के माध्यम से समझ सकते हैं कि किस तरह से इंसान अपने सामान को ले जाने में यूज किया करता था।
तो देखिए यहाँ सबसे पहले कंधों पे सामान ले जाया करता था, ठीक है, और पैदल चल चल के, पैदल चल के ही यात्रा किया करता था लंबी लंबी दूरियों का ही। फिर क्या हुआ, तब उसने स्लेज बनाई सामान ले जाने के लिए। स्लेज का मतलब होता है बिना पहियों की गाड़ी, ऐसी गाड़ी इस पर सामान यहाँ पर रखा, ठीक है, और ऐसे करके यहाँ पे खींचते हुए ले जा रहे हैं, तो इसको कहा जाता था स्लेज। तो बिना पहियों की उसने गाड़ी बनाई सामान को ले जाने के लिए, लेकिन इसको खींचना थोड़ा कठिन था और जो अनइवन यानी कि अनइवन का मतलब ऊबड़ खाबड़ जगह है, उस पर खींचना बहुत ही ज़्यादा कठिन था उसको। अब देखिए पहिए को रोलिंग सॉरी जो लट्ठे होते हैं लॉक्स, लॉक्स की मीन्स होते हैं लकड़ी के लट्ठे, उनको जब उन्होंने लुढ़कते हुए देखा तो उस, उनके माइंड में स्लेज के नीचे पहिए लगाने का आइडिया आया, विचार आया, और उसने लास्ट में छोटे-छोटे जो हैं लॉक्स लगा लिए, राउंडेड लॉक्स, गोल गोल लट्ठे जो हैं वो उसके स्लेज के नीचे लगा लिए। उसके बाद में उसमें उसी से पहिए बनाए और उसने स्लेज में एक्सल, एक्सल का मतलब होता है धुरी, पहिए और धुरी स्लेज में लगाकर बैलगाड़ी बना ली, कार्ट बना ली। कार्ट का मतलब यहाँ बैलगाड़ी से होता है। The wheel and axle moved together, तो साथ साथ घूमते थे। जो पहियों में ऐसे ये पहिए हैं, इनके बीच में ये जो लगी हुई है, ये साथ साथ घूमा करते थे, चलते थे। अब क्या होता है, केवल पहिए चलते हैं और जो एक्सल होता है वो नहीं चलता है, है ना, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। Spoked wheel was developed much later, और जो तीलियों वाले पहिए थे, स्पोक्ड व्हील का मतलब होता है तीलियों वाले पहिए, बाद में बहुत बाद में ही डेवलप्ड किए गए, बनाए गए। नाइनटीन सेंचुरी में स्टीम इंजन का पावर, मतलब रोड पर व्हीकल चलाने के लिए स्टीम इंजन की पावर दी गई थी, यानी स्टीम इंजन से रोड पे जो व्हीकल थे वो चलाए जाते थे। ये, ये लेकिन ये बहुत हैवी था, भारी था, और इसका जो बेस्ट यूज हुआ वो रेलवे में हुआ, रेल में। शीघ्र ही रेलवे ट्रेन, रेलवे ट्रेन के जो स्टीम, रेलवे, रेलवे ट्रेन को स्टीम इंजन ने ही फास्टर बना दिया, यात्रा करने के लिए तेजी, मतलब काफ़ी तेज़ गति दे दी। और नाइनटीन सेंचुरी के अंत में internal combustion, combustion engine, internal internal combustion engine का मतलब होता है कि अंदर अंदर जो फायर चला के चला जाते हैं जो इंजन जो आजकल चलते हैं पेट्रोल डीजल वाले, ऐसे इंजन का आविष्कार हुआ। इनका आविष्कार हुआ, इन, इनमें, इनमें जो है पेट्रोल और डीजल का यूज किया जाता था ईंधन के रूप में। और शुरू शुरू में ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंचुरी यानी बीसवीं शताब्दी के शुरू में स्टार्टिंग में जो रोड के व्हीकल्स थे रोड पर चलाए जाने वाले, जैसे कार्स, ट्रक्स, ये बहुत ही बढ़ गए, इनकी वृद्धि बहुत ज़्यादा हो गई, बहुत ज़्यादा चलने लगे ट्वेंटी शताब्दी के शुरू में ही। इनमें और जो इंजन थे शिप्स में भी यूज किए जाने, किए जाने लगे, जहाज़ों में भी इंजन यूज किए जाने लगे।
अब ये तभी संभव हो पाया जब इंजन का आविष्कार हो चुका था, इंजन का आगमन हो गया था और एरोप्लेन्स भी बनाए जाने लगे, बनाए गए थे। अब जो है बहुत ही ज़्यादा now large number of railway, यानी बहुत ही ज़्यादा रेलवे ट्रेन्स ऑपरेट की जाती हैं डीजल से और इलेक्ट्रिसिटी से, यानी बिजली से। अलग अलग विभिन्न तरह के व्हीकल्स जो हैं वो दौड़ते हैं ज़मीन पर, वाटर में और हवा में। एक इंसान लैंड और मतलब ज़मीन पर यात्रा कर सकता है किससे? रोड से और रेल से, दो तरह से यात्रा कर सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम रोडवेज की। ठीक है, रोड जो है वो मोस्ट कॉमन होते हैं ट्रांसपोर्ट के लिए, ज़्यादातर लोग रोड पर ही ट्रा, ट्रांसपोर्ट करते हैं, यात्रा करते हैं। रेलवेज़ और waterways link big cities only and flying is very costly. जो रेलवे होते हैं और वाटरवेज होते हैं वो बड़े बड़े शहरों को लिंक करते हैं, जोड़ते हैं और इनकी जो फ्लाइंग होती है वो बहुत ही कॉस्टली होती है। ठीक है, अगर हम उससे जो है फ्लाइंग का मतलब होता है जो हवाई जहाज़, हवाई जहाज़ से अगर उड़ के जाएँ तो बहुत ही वो कॉस्टली होती है। सबसे ज़्यादा सुटेबल जो है वो रोडवेज़ ही हैं और सस्ते हैं छोटी छोटी डिस्टेंस के लिए, पहाड़ियों के लिए। आजकल एक नेटवर्क बन गया है रोड्स का पूरे संसार में, जाल जैसा बिछ गया है। वहाँ पर क्या है, ये जो है पाथवेज हैं, पाथवेज जो हैं पैदल चलने वालों के लिए हैं, कच्चा रोड्स हैं, पक्का रोड्स हैं। तो पक्का रोड्स जो हैं वो स्मूथ होते हैं, चिकने होते हैं और वो टार और कंक्रीट से बनाए जाते हैं। पक्का रोड्स जो हमें आरामदायक और तेज तेज़ी से यात्रा करने में मदद करते हैं। हाईवेज़, हाईवेज़ के बारे में बताया गया, जो चौड़े चौड़े रोड होते हैं बड़े बड़े शहरों को कनेक्ट करते हैं एक दूसरे से, उनको हाईवेज़ कहा जाता है। कुछ कंट्रीज़ में बहुत ही चौड़े हाईवेज़ होते हैं। इन हाईवेज़ पर व्हीकल जो है बहुत तेज़ दौड़ते हैं। व्हीकल्स का मतलब वाहन से होता है, बहुत तेज़ दौड़ते हैं। स्लो ट्रैफिक यानी कि धीरे धीरे चलने की यहाँ अनुमति नहीं होती है उनको, धीरे धीरे चलेंगे तो पीछे से ठोक देगा कोई। तो इनको जो है स्पीड वेज कहा जाता है या फ्री वेज कहा जाता है या फिर एक्सप्रेस वेज कहा जाता है। मिडिल में एक डिवाइडर होता है, ऐसे रोड्स में मिडिल में बीच में डिवाइडर होता है, आप लोगों ने देखा ही होगा। तो जो व्हीकल एक साइड के जाने वाले होते हैं वो दूसरे साइड के जाने वाले व्हीकल को अलग करते हैं, सेपरेट करते हैं।
जो भी रोड होते हैं, हर रोड को फोर या सिक्स लेन में डिवाइड किया जाता है, इसलिए फोर से सिक्स कार्स तक एक साइड में दौड़ सकते हैं। और इन पे जो इन इन पर व्हीकल्स को यू टर्न्स करना अलाउ नहीं होता है, अनुमति नहीं दी जाती है, या फिर धीरे चलने की अनुमति नहीं दी जाती है। धीरे चलने के लिए स्पेशल लेंस बनाए जाते हैं या फिर under over bridge under bridge या ओवर ब्रिज बनाए जाते हैं अगर हमें उन्हें धीरे चलना होता है तो उनके लिए। दो या दो से अधिक रोड का साइड जो है उनको ओवर ब्रिज या फिर अंडर ब्रिज के रूप में यूज़ किया जाता है। इनको हम फ्लाई ओवर कहते हैं। जहाँ पर एक रोड दूसरे रोड को क्रॉस करता है तो वहाँ पर क्या है, ओवर फ्लाई ओवर जंक्शंस कहा जाता है उनको, और वो बनाए जाते हैं ताकि आसानी से चल जा सक चला जा सके। इस तरह से व्हीकल्स जो हैं बिना किसी क्रॉसिंग के आराम से दौड़ सकते हैं। जर्मनी और इटली में ये जो स्पीड वेज होते हैं इनमें नो ट्रैफिक लाइट, कोई भी ट्रैफिक लाइट का यूज़ नहीं किया जाता है। शार्प बेंड या फिर शार्प बेंड का यूज़ नहीं किया। शार्प मत शार्प बेंड्स का मतलब होता है जो तेज़ मोड़ होते हैं, मतलब तीव्र मोड़, ज़्यादा बहुत बहुत गहरे मोड़ होते हैं, ठीक है। तो ऐसे मोड़ नहीं होते हैं, मतलब सीधे रोड होते हैं वहाँ पे। ट्रैफिक को स्लो डाउन करने के लिए कोई भी इनका यूज़ नहीं किया जाता है। आगे बात की गई है International routes की। तो International routes क्या होते हैं? Roads are use to travelling within a country. एक कंट्री में जो यात्रा करने के लिए जिन सड़कों का यूज किया जाता है ऐसे को International routes कहते हैं। यूरोप में क्या करते हैं लोग? रोड मतलब रोड पर ट्रैवल करते हैं from one country to another, एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक, ठीक है। तो एक कंट्री से दूसरे कंट्री को जोड़ने वाले रोडों को International routes कहते रोड्स कहते हैं, इंटरनेशनल सड़कें कहते हैं। टनल का मतलब होता है सुरंग। खोद दी जाती हैं, खोदी गई हैं कहाँ पर? Under the Alps mountain. Alps mountain यानी कि जो अल्प्स पर्वत हैं वहाँ पर, जो इटली और फ्रांस को कनेक्ट करती है। कौन? टनल को खोद के मतलब सुरंग खोद दी गई इनके बीच में अल्प्स माउंटेन से होते हुए, जो इटली और फ्रांस को कनेक्ट करती है। दूसरी जो है समुद्र, समुद्र में भी क्या बना दी गई है? टनल बना दी गई है, सुरंग बना दी गई है, जो इंग्लैंड और फ्रांस को कनेक्ट करती है।
Alaskan highway runs from Alaska, जो अलास्कन हाईवे है वो नॉर्थ अमेरिका के अलास्का से कनाडा तक जाता है। It is more than twenty seven hundred kilometres long, यानी कि twenty seven hundred, twenty seven hundred kilometre से ज़्यादा लंबा है। बर्मा रोड चाइना में कनमिंग से नॉर्थ ईस्ट बर्मा, बर्मा के लैशियो को कनेक्ट करता है जो म्यांमार में है, और ये 1154 किलोमीटर लंबा है। हमारा देश भी हमारे नेबरिंग कंट्री यानी जो पड़ोसी देश हैं उनको कनेक्ट करता है, जैसे कि नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान और China. Grand Trunk Road goes from Kolkata to Peshawar in Pakistan. Kolkata से पाकिस्तान पेशावर, पेशावर जो पाकिस्तान में है वहाँ तक जाता है। कौन सा रोड? ग्रांड ट्रंक रोड। कहाँ से? कलकत्ता से पेशावर तक, पाकिस्तान में है जो। ये अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान से होकर खैबर पास से होते हुए अफगानिस्तान खैबर पास तक जाता है। ठीक है, roads through Pakistan lead to Iran, और यानी कि ईरान तक बढ़ा दिया गया है ये। पाकिस्तान अफगानिस्तान से होते हुए ईरान तक बढ़ा दिया गया है बोलन पास से होकर। बोलन पास भी जो है एक, एक जो रोड है, रूट है। वन में गो यूरोप, यानी कि कोई भी यूरोप जा सकता है पाकिस्तान, ईरान, तुर्की इससे होकर। द इंडो तिब्बत रोड, और जो इंडो तिब्बत रोड है वो शिमला से चाइना तक जाता है तिब्बत से होकर के। आगे है road accident and pollution, pollution. देखिए एक्सीडेंट जो है वो ज़्यादा यानी भीड़ भाड़ की वजह से बहुत सारा रश है, ड्राइविंग है, रश, ड्राइविंग रश है, यानी कि बहुत ज़्यादा व्हीकल्स हैं, इस वजह से होते हैं। हर किसी को ट्रैफिक रूल्स का फॉलो करना चाहिए सख्ती से, अपनी और दूसरों की सुरक्षा के लिए। जो पैदल चलने वाले होते हैं उनको फुटपाथ पर चलना चाहिए। उनको रोड जो है ओवर ब्रिज या फिर अंडर ब्रिज पर क्रॉस करना चाहिए और जेब्रा क्रॉसिंग का यूज़ करना चाहिए। ज़्यादा ट्रैफिक का इंक्रीज होना से क्या होता है, स्मोक, धुआं और डस्ट बढ़ती है और ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही हार्मफुल है, नुकसानदायक है। तो आजकल जो है पॉल्यूशन पर प्रतिबंध लग रहा, लग रहा है, लगा है और अनलीडेड पेट्रोल अवेलेबल है। अनलीडेड जिसमें सीसा नहीं होता है, अनलीडेड पेट्रोल उपलब्ध है। तो लीड जो है वो बहुत ही पॉइजनस इन सामग्री होती है, धुआं की, धुआं की बहुत ही पॉइजनस यानी कि जहरीली सामग्री होती है। क्या चीज़? लीड। ठीक है, ये एक जो है एक तरह का पॉइजनस होता है, मतलब जहरीला इंग्रेडिएंट होता है, जहरीला सामग्री होती है लीड, जिसको सीसा कहते हैं हिंदी में। आगे है रेलवेज़। ट्रेन जो है वो ट्रैक पर दौड़ती हैं, आप लोग जानते हैं पटरियों पर दौड़ती हैं। उनको मोड़ने के लिए चेंजिंग डायरेक्शन ट्रैक नहीं होता है उनका, है ना, मतलब ऐसे नहीं होता कि वहीं से मुड़ा लिया, ऐसे जैसे रोड मुड़ते हैं उस तरह से। तो जो ट्रैक्स हैं वो दो पैरेलल स्टील रेल से स्टील रेल स्टील से बनाई गई होती हैं, जो कि लकड़ी या फिर मेटल कंक्रीट के स्लीपर से फिक्स कर दी गई कर दी जाती हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा। और ये बहुत ही लंबी जर्नी के लिए बहुत ही कंफर्टेबल होती हैं, आरामदायक होती हैं। क्या चीज़? ट्रेन्स। ये सेफ़ होती हैं, चीपर और सस्ती होती हैं ट्रेन, और आरामदायक होती हैं रोड ट्रांसपोर्ट से। रोड ट्रांसपोर्ट से ज़्यादा आरामदायक और सस्ती होती हैं। और ट्रेन बहुत ही ज़्यादा लोगों को एक साथ ले, में ले जा सकती हैं, बहुत ज़्यादा लोगों को, बहुत ज़्यादा सामान भी ले जा सकती हैं और लंबी दूरी तक ले जा सकती हैं। कुछ जो फास्टेस्ट ट्रेन हैं दुनिया की, वो फ्रांस, जापान और चाइना, जर्मनी में दौड़ती हैं, चलती हैं। जो फास्टेस्ट ट्रेन है, सबसे ज़्यादा तेज़ चलने वाली फ्रांस की ट्रेन है, जिसका नाम है टीजीवी या फिर ट्रेन आ ग्रेन विट से इसका नाम है, जो 574.8 किलोमीटर पर आवर दौड़ती है, इसकी ये स्पीड है। बुलेट ट्रेन जापान की है, वो लगभग 210 किलोमीटर पर आवर उसकी स्पीड है। अब देखिए इंडिया की रेलवे रेलवे के बारे में बताया गया है। जो फर्स्ट रेलवे है इंडिया में, वो 1853 में मुंबई और थाने के बीच में चलाई गई थी, बनाई गई थी। कब? 1853 में। कहाँ से कहाँ तक? मुंबई और थाने। याद रखने का पॉइंट है। इट वॉज, इसकी जो डिस्टेंस थी वो भी याद रखने की पॉइंट है, 34 किलोमीटर थी। आज जो है इंडियन रेलवे का नेटवर्क लार्जेस्ट एशिया, एशिया में लार्जेस्ट है, यानी एशिया में सबसे बड़ा है। हमारा जो एशिया कंटिनेंट है इसमें सबसे बड़ा है और पूरी दुनिया में चौथे नंबर पर है। मतलब ज़्यादातर हमारा internal internal trade internal trade का मतलब होता है जो हमारे देश के अंदर व्यापार होता है उससे, वो ज़्यादातर रेलवे ट्रांसपोर्ट पर डिपेंड करता है। ट्रेन्स जो हैं वो रॉ मटेरियल को फैक्ट्री में ले जाती हैं और जो फैक्ट्री से बनकर प्रोडक्ट तैयार होता है उनको पूरे देश में पहुंचाती हैं और या फिर पोर्ट पर पहुंचाती हैं। पोर्ट का मतलब बंदरगाह पर एक्सपोर्ट के लिए। एक्सपोर्ट का मतलब होता है सामान को दूसरे देशों में भेजना, बेचना, भेजना, भेजकर बेचना, उसका मतलब होता है एक्सपोर्ट करना।
अब जो है ज़्यादातर ट्रेनें बिजली और डीजल से चलती हैं। राजधानी एक्सप्रेस और शताब्दी एक्सप्रेस इंडिया की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है, सबसे तेज़ दौड़ने वाली ट्रेन है। Railways in other countries, other countries की रेलवेज़ के बारे में है यहाँ पे। अब जो है railway lines coast to coast, यानी कि सभी तलों पर, सभी देशों के किनारे किनारों, कॉस्ट टू कॉस्ट का मतलब होता है किनारे किनारे किनारे, हर देश के किनारे तक, हर कंटिनेंट्स के कॉस्ट टू कॉस्ट तक लगभग बिछा दी गई हैं। सबसे जो विशाल नेटवर्क है यूरोप में और नॉर्थ अमेरिका में है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और कनाडा रेलवे जो है वो पैसिफिक ओशियन से लेकर के पैसिफिक ओशियन से लेकर के पश्चिम में जितने भी जो है अटलांटिक ओशियन तक, सॉरी देखिए यूनाइटेड स्टेट अमेरिका और कनाडा रेलवे जो सिटीज़ हैं जो पैसिफिक मतलब पश्चिम में जो पैसिफिक ओशियन पर जो शहर हैं वहाँ से और पूरब में अटलांटिक ओशियन तक के शहरों तक ज्वाइन करता है, मतलब जाती है वहाँ तक। इसको चार पाँच दिन इस डिस्टेंस को कवर करने में लगते हैं। एक रेल कोई भी वहाँ से अगर चलती है तो उसको चार पाँच दिन लगते हैं, इतनी लॉन्ग डिस्टेंस है। यूरोप में the Orient Express Paris, Istanbul पास इनको कनेक्ट करती है और बहुत सारे देशों को, बहुत सारे देशों से होकर कनेक्ट करती है। किस किस को? पेरिस और इस्तांबुल और कई देशों से होकर कनेक्ट करती है। ये जो लॉन्गेस्ट रेलवे लाइन है उसका नाम है ट्रांस साइबेरियन। ध्यान रखने का की बात है, याद करने का पॉइंट है। The longest railway line in the world Trans Siberian railway. ये जो है कहाँ किस किस को कनेक्ट करती है? मास्को, मास्को से लेकर के मास्को और बिलादी व्लादिवोस्तोक को कनेक्ट करती है। The total journey takes seven days, सात दिन लेती है और नौ नौ हज़ार दो सौ fifty nine nine thousand two hundred fifty nine kilometres की इसकी डिस्टेंस है। The international rail route India से लेकर के लाहौर, पाकिस्तान, ढाका, बांग्लादेश में ढाका तक है। ठीक है, ये इंटरनेशनल है अपने यहाँ, इंडिया से होकर के पाकिस्तान, लाहौर पाकिस्तान में है वहाँ से और बांग्लादेश में जो ढाका है वहाँ तक है।
जो स्विट्जरलैंड में रेलवे हैं वो टनल्स के लिए फेमस है, यानी सुरंग के लिए फेमस हैं। Underground railway have been build in many, बहुत सारे देशों में अंडरग्राउंड रेलवे बनाई गई हैं, निर्माण किया गया है। वे बिजली से दौड़ती हैं और धूल और धुआं से को नहीं छोड़ती, ना ही उनसे धूल होती है ना ही उनसे धुआं होता है, इनको अवॉइड करती हैं वो। इंडिया और कोलकाता दिल्ली में भी ऐसी लाइनें हैं, ऐसी रेलवेज़ हैं जिनको हम मेट्रो कहते हैं, जिनको मेट्रो कहा जाता है। अब देखिए रेल की बात खत्म होगी, इसके बाद आ गया वाटरवेज। तो वाटर ट्रांसपोर्ट जो है वो रेफ्ट से शुरू होकर के और जो डग आउट स्मॉल बोट्स। देखिए रेफ्ट्स का मतलब ये होता है ये जो डंडे बिछा के लकड़ियाँ लंबे लंबे बिछा के और इस तरह से ये बहुत सारी लकड़ियों को इकट्ठा करके पानी में डालकर चलाया जाता था और इन पर लोग बैठते थे, इसको रेफ्ट कहा जाता था, ठीक है। और ये जो डग आउट स्मॉल बोट्स हैं इसका मतलब ये होता है कि जो लट्ठा है, कोई लॉग है, उसको हॉलो कर लिया गया, खोखला कर, कर लिया गया, खोद कर गड्ढा करके और उसको वाटर में चलाया गया। तो यहाँ से वाटर ट्रांसपोर्ट शुरू होता है। उनको चलाना बहुत ही कठिन था, डिफ़िकल्ट था। तब क्या हुआ, सेल बोट्स आए जिसमें विंड पावर को उनको उनके मास्ट को चलाने के लिए, पुश करने के लिए, धक्का देने के लिए विंड पावर का यूज किया जाता था। मास्ट का मतलब ये होता है, जैसे मान लो जी ये बोट है, ये बोट है और बोट पर इस तरह से पोल वगैरह या कपड़ा वगैरह लगाए जाते थे, तो इनमें हवा लगती थी, ठीक है, तो इनको मास्ट कहा जाता है। तो इन मस्तूल कहते हैं इन्हें हिंदी में। तो इन पर जब हवा लगती तब ये चलती थी, तब ये बनाया गया था। लेकिन क्या था, उनकी डायरेक्शन जो है, जो विंड जिधर को हवा चलती थी उस पर डिपेंड करती थी, यानी कि जिधर को हवा चलती थी वो उधर को ही जाती थी। इसलिए रडर का यूज इन्वेंशन किया गया, आविष्कार किया गया, जिस डायरेक्शन में जाना होता उस डायरेक्शन में जाने के लिए। By the beginning of the twenty twentieth century, बीसवीं शताब्दी के शुरू में steam and oil powered engine were being used, यानी कि जो भाप वाले इंजन थे और ऑयल पावर वाले इंजन थे उनका उनका जहाज़ों को चलाने में यूज किया जाने लगा, प्रयोग होने लगा। आजकल जो सामान है वो मोस्टली पावरफुल डीजल शिप्स, यानी कि शक्तिशाली डीजल शिप्स के द्वारा ले जाया जा सकता है, जो कि सेफ भी है, फास्टर भी है। पुराने दिनों में क्या होता था, जो सेलर्स थे उनको अपने जो रास्ते थे वो सन, मून और जो स्टार्स हैं उनको देखकर अपने रास्तों को तय किया करते थे, डायरेक्शन को, कि हमको इधर को जाना है। लेकिन वो अक्सर अपना रास्ता भूल जाया करते थे। जब ऐसे भी सन मून को देख के चलने रास्ता भूल जाया करते थे, है ना। लेकिन नाव जो आजकल जो है शिप्स हैं, जहाज़ हैं, उनको रडार के द्वारा, कंपास और रडार के द्वारा गाइड किया जाता है।
कंपास एक मूविंग मैग्नेट निडल होता है, जिसको हम कुतुबनुमा कहते हैं, जिससे जो जिसकी निडल हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन में रहती है, यानी कि उत्तर दिशा में रहती है, जिससे पता लगाया जा सकता है कि हम किधर को चल रहे हैं। वाटर ट्रांसपोर्ट जो है बहुत ही चीपेस्ट होता है, सस्ता होता है और धीरे धीरे चलने वाला होता है, यानी कि बहुत देर में पहुँचते हैं हम, बहुत दिनों में, दिन भी लग सकते हैं, महीने भी लग सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हाँ, और इसीलिए क्या है कि ये लगभग पूरे संसार में इसका यूज किया जाता है। वाटर बेस में कुछ भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना ही बहुत सारा पैसा चाहिए उनको मेंटेन करने के लिए। पुराने ज़माने में जो जहाज़ थे वो एंकर कर दिए जाते थे, यानी कि बाँध दिए जाते थे शैलो वाटर के पास, या फिर सिंपल जेटी। सिंपल जेटी का मतलब होता है ये जैसे समुद्र है और इसमें ये लकड़ी का थोड़ी दूर तक बना लिया गया या किसी ऐसी सिंपल चीज़ बना ली गई और यहाँ पे जहाज़ रोका और इसके पास यहाँ से स्पेस उतार कर इधर को इधर को ले जा रहे हैं सामान को, ठीक है। लोड या अनलोड करना है तो उसको कर रहे हैं। कार्गो का मतलब होता है वो जहाज़ जिनमें सामान लादा जाता है। तो सामान को लादने और उतारने के लिए इस सिंपल जेटी या फिर एंकर का प्रयोग किया जाता था पुराने ज़माने में। तो वो जो थे बहुत ज़्यादा भारी भरकम या बहुत ज़्यादा सामान नहीं ले जाया करते थे। आजकल पोर्ट्स बनाए गए हैं। पोर्ट्स का मतलब होता है बंदरगाह, जहाँ पर जहाज़ आकर रुकते हैं और वहाँ पर सामान को उतारा चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो आजकल पोर्ट्स बना दिए गए हैं। कहाँ बना दिए गए? जो नेचुरल हार्बर्स थे, यानी कि नेचुरल बंदरगाह थे, वहाँ पर अब बंदरगाह बना दिए गए हैं सामान को उतारने के लिए और लोड करने के लिए। Shipping has promoted international trade, यानी कि शिपिंग से जहाज़ों के द्वारा जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है, इंटरनेशनल व्यापार होता है, एक देश से दूसरे देश का व्यापार होता है, उसको बढ़ावा मिलता है। वो ले जाते हैं फूड ग्रेन्स, अनाज ले जाते हैं, कच्चा माल ले जाते हैं, जैसे कि कॉटन, वूल, रबर, जूट और टोबैको, तंबाकू वगैरह, ये चीज़ जहाज़ ले जाते हैं और लाते हैं। वो मिनरल्स भी ले जाते हैं, जैसे कि खनिज पदार्थ भी ले जाते हैं, जैसे लोहा, मैग्नीज, बॉक्साइट, कोयला एटसेट्रा इत्यादि। एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक ले जाते हैं। ये सभी सामान कार्गो शिप्स में ले जाया जाता है, जो कि जिसकी स्पीड मतलब तेज होती है और जिसके रूट फिक्स होते हैं, यानी उसी रूट से जाते हैं। ट्राम्स आर शिप्स, इन जो ट्रैम शिप्स हैं, ट्रैम्स नाम के शिप्स होते हैं, जहाज़ होते हैं, इनका कोई डेफिनेट रूट्स नहीं होते हैं, यानी कि निश्चित रूट नहीं होते हैं इनके। जो बड़े शिप्स होते हैं ऑयल टैंकर, जिनको ऑयल टैंकर कहा जाता है, वो मिनरल ऑयल ले जाते हैं। रेफ्रिजरेटेड यानी रेफ्रिजरेटेड ऐसे शिप्स होते हैं जिनमें फ्रिज लगा हुआ होता है, उनका use perishable goods, perishable goods का मतलब होता है जिनको ज़्यादा देर तक नहीं रखा जा सकता है, ऐसे सामान जैसे कि फ्रूट, डेयरी प्रोडक्ट्स और मीट वगैरह, ये ले जाए जाते हैं किसमें, रेफ्रिजरेटेड शिप्स में, रेफ्रिजरेटेड जहाज़ों में। Luxury liners carry passengers and mail, और जो लग्जरी लाइनर्स होते हैं जहाज़, वो उसमें पैसेंजर्स और मेल जाते हैं। सी रूट्स होते हैं जो शुरू होते हैं और जिनका अंत होता है। विभिन्न देशों की जो समुद्री तल के स्थल होते हैं उनके बंदरगाहों से शुरू होते हैं और उनके बंदरगाहों, विभिन्न देशों के बंदरगाहों पर फिनिश हो जाते हैं, उनका अंत हो जाता है। नॉर्थ अटलांटिक ओशियन सबसे ज़्यादा बिजी ओशियन है समुद्री मार्गों से, समुद्र ट्रांसपोर्ट से, यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा जहाज़ चलते हैं। North Atlantic route between London, जो नॉर्थ अटलांटिक रूट है लंदन से लेकर न्यूयॉर्क तक, वो, वो भी सबसे बिजीएस्ट है, सबसे बिजी है। और, और क्या है, यहाँ से देखेंगे, और इम्पोर्टेंट सी रूट है, बहुत ही महत्वपूर्ण सी रूट है संसार का। ये यूरोप से अमेरिका तक लिंक है, यानी कि इनको जोड़ता है। दूसरे इंपॉर्टेंट रूट्स हैं जो, वो हैं साउथ अटलांटिक रूट और नॉर्थ पैसिफिक रूट्स। जो ग्रेट सी सी पोर्ट्स हैं संसार के, दुनिया के, वो हैं London, New York, San Francisco, Rio de Janeiro, Singapore, Tokyo, Mumbai, Sydney, ये हैं। इनको मैप में फाइंड करना है, आप सर्च करें इनको और देखें कहाँ कहाँ पर हैं। इंडिया में टेन जो है मुख्य पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं, जो मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, कोचिन, मरमैगो एंड विशाखापट्टनम और भी फेमस, और भी कुछ हैं फेमस। ये जो है देश को दूसरे जो सी रूट्स हैं उनसे कनेक्ट करते हैं, जोड़ते हैं। सोएज और पनामा कैनल, सोएज और पनामा नहर, सुएज कैनल जो है वो मेडिटेरेनियन, कौन सा है, मेडिटेरेनियन समुद्र और रेड समुद्र को यानी कि लाल सागर को जोड़ती हैं। नौ जो है शिप्स केवल दो, दो सप्ताह लेते हैं लंदन से मुंबई पहुंचने में। पहले ये सिक्स मंथ लेते थे क्योंकि तब उन्हें पूरा अफ्रीक-, अफ्रीका जो है उसको घूमकर जाना पड़ता था। देखो एक बार आपको सिक्स मंथ क्यों लेते थे, एक बार हम आपको मैप में दिखा दें, यहाँ मैप दिया हुआ है, ये देखिए ये मैप है, यहाँ पे मान लीजिए ये मुंबई है, ठीक है, यहाँ से ये नहर होते हुए और इधर को निकल गए लंदन के लिए, ठीक है। लेकिन पहले क्या था, यहाँ से हमें इधर ये पूरा ये अफ्रीका घूम कर जाना पड़ता था, तो यहाँ सिक्स मंथ लगते थे, लेकिन अब केवल टू वीक्स में काम हो जाता है लंदन पहुँचने तक के लिए। अब जो पनामा कैनल्स है वो पैसिफिक ओशियन को पश्चिम में, पश्चिम में पैसिफिक ओशियन और पूरब में अटलांटिक ओशियन को कनेक्ट करती है, यानी कि यहाँ से अब आराम से जाया जा सकता है पैसिफिक ओशियन से लेकर के और पूरब में अटलांटिक ओशियन तक। अब जो है शिप्स, शिप्स को जो है पूरा अब साउथ अफ्रीका घूमकर जाना नहीं पड़ता है, यानी यहीं से होकर निकल जाते हैं। तो इस प्रकार जो पश्चिमी तल, पश्चिमी तल यानी कि नॉर्थ अमेरिका के पश्चिमी तल से यूरोप के, यूरोप तक जो दूरी है वो बहुत ही शॉर्ट हो गई है, कम हो गई है। सुएज कैनल जो है वो ट्रैफिक के लिए 1865 में ओपन कर दी गई थी और पनामा कैनल 1914 में ओपन कर दी गई थी, खोल दी गई थी ट्रैफिक के लिए। इनलैंड वाटरवेज मतलब जो देश के अंदर अंदर की वाटरवेज हैं वो, रिवर्स और जो बड़ी बड़ी झीलें होती हैं उनको इनलैंड वाटरवेज के रूप में यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। इनमें बोट्स चलाई जाती हैं, स्टीमर्स चलाई जाते हैं जो लोगों को और सामान को ले जाते हैं। या कहाँ कहाँ चलाई जाती हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों में, भारत, भारत में। सिमिलरली जो है लैगून्स, एक, एक लैगून्स क्या है, एक झील का नाम है जो केरल, केरल में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाटरवेज है। यूरोप में जो रिवर्स हैं राइन और डैन्यूब, वो कई देशों से होकर बहती हैं, तो उन वो भी वाटरवेज के रूप में लोगों की, कई देशों के लोगों की सेवा कर रही हैं। यंगस्टक्यांग चाइना में और अमेजन इन साउथ अमेरिका में और जायरे अफ, अफ्रीका के ये बिजी वाटरवेज हैं। नॉर्थन अमेरिका यानी कि जो उत्तरी अमेरिका है वहाँ पे फाइव बड़ी बड़ी झीलें हैं जो कनाडा और यूनाइटेड स्टेट, अमेरिका के यूनाइटेड स्टेट को कनेक्ट करती हैं, जोड़ती हैं। ये जो है दोनों ही बहुत ही इम्पोर्टेंट वाटरवेज हैं। अब देखिए वाटरवेज की बात ख़त्म हो गई है, अब हम आ गए हैं द एयरवेज, हवाई बेज हैं जो हवाई रास्ते हैं वो। पहली फ्लाइंग मशीन या एरोप्लेन राइट ब्रदर्स के द्वारा यूएसए में बनाया गया था ट्वेंटीथ सेंचुरी यानी बीसवीं शताब्दी के शुरू में।
आज जो है बहुत ही अच्छे एरोप्लेन्स बना दिए गए हैं, जो साइज़ में छोटे और बड़े भी हैं, इनकी स्पीड अच्छी है और बहुत ही आरामदायक हैं। बड़े प्लेन्स जो हैं वो 400 यात्रियों को एक बार में ले जा सकते हैं। वो बहुत सारा कार्गो यानी कि माल भी ले जा सकते हैं। कार्गो का मतलब होता है माल या लोड। वो समुद्र तल से लगभग दस हज़ार मीटर उड़ते हैं और उनकी स्पीड लगभग एक हज़ार घंटा पर आवर होती है। वो सॉरी, एक हज़ार किलोमीटर पर आवर होती है। एक एरोप्लेन माउंटेन, फॉरेस्ट, डेजर्ट और महासागरों के ऊपर से होकर एक खूब तेज़ी से उड़ाया जा सकता है आसानी से। एक हेलीकॉप्टर जो है विभिन्न अलग-अलग इकलौते स्थानों पर, मतलब दुनिया के छोटे-छोटे अलग-अलग स्थानों पर भी ले जाया जा सकता है, यानी कि जहाँ पे जो हवाई अड्डे नहीं है वहाँ पर भी। जो बिजिएस्ट एयर रूट्स हैं वो हैं नॉर्थ अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप के बीच में। न्यूयॉर्क है, लंदन, पेरिस, मास्को, टोक्यो, ये वगैरह वगैरह हैं। इनका जो है बहुत ही ये बड़े-बड़े इनके एयरपोर्ट्स हैं, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं। एयर ट्रांसपोर्ट क्या होता है, बहुत ही कंफर्टेबल होता है और बहुत ही जल्दी से वहाँ जाया जा सकता है उसको यूज़ करके, लेकिन महँगा होता है और आज तक भी सेफ नहीं है पूरी तरह से। हज़ारों लोग रोज़ाना एक देश से दूसरे देश में बिजनेस पर्पज़, राजनीतिक पर्पज़ पर्पज़ और अध्ययन के पर्पज़ से या फिर हॉलीडे टूर के पर्पज़ से एक देश से दूसरे देश में जाते हैं। मुंबई से लंदन तक की जो दूरी है एयर के द्वारा यानी हवाई रूट के द्वारा वो आठ घंटे में तय की जा सकती है, जबकि जो शिप है यानी कि जहाज़ उसको पंद्रह दिन में तय करता था। सुपर सैनिक सुपरसोनिक जेट प्लेन्स है, जैसे कि जिसका नेम कॉन्करेड है, बहुत ही तेज़ी से उड़ता है। मतलब इतनी तेज़ी से जो गत साउंड यानी आवाज़ की जो गति होती है उससे भी तेज़ उड़ता है। एयर इंडिया जो है इंटरनेशनल एयरलाइन, हमारे इंडिया में, इंडिया की जो एयर इंडिया है वो इंटरनेशनल एयरलाइन है। इसके जो जो उड़ानें हैं वो बोइंग हैं और जंबो जेट्स हैं। ये पैसेंजर को एक पैसेंजर को दुनिया की सभी जगहों पर ले जाती हैं। इंडिया के जो फाइव मे मेन मेजर मुख्य इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं वो हैं न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम।
इंडियन एयरलाइंस इंडियन एयरलाइंस है वो बड़े बड़े शहरों को और हमारे देश देश के पड़ोसी देशों के नेबर कंट्री को कनेक्ट करती है। समझ रहे हैं ना? एयर इंडिया का मतलब जो दूर दूर वाले देश हैं उनमें जाते हैं और इंडियन एयरलाइंस हमारे अंदर के जो हमारे देश में शहर हैं और हमारे पास पड़ोस के देशों में जो शहर हैं उनको कनेक्ट करती है, यानी उनको हम जाते हैं इंडियन एयरलाइंस से होकर के। जो वर्ल्ड है, दुनिया है, वो बहुत ही छोटी छोटी प्लेस, छोटा प्लेस हो गया है एयरलाइंस नेटवर्क के होने के कारण, यानी कि एयरलाइंस नेटवर्क का विकास होने के कारण दुनिया जो है वो एक अब छोटा प्लेस हो गया है, दुनिया सिकुड़ कर छोटी हो गई है। दुनिया नहीं सिकुड़ी है, लेकिन जो हमारे यातायात के साधन हैं इनकी वजह से हम बहुत पूरे देश में कुछ घंटों में ही जा सकते हैं। तो डियर, video बहुत लंबी हो रही है, एक्सरसाइज का video में नेक्स्ट video मिलते हैं एक्सरसाइज के साथ। अभी तो फ़िलहाल इतना ही है, तब तक के लिए thank you, have a nice day.